हेलो दोस्तों, आज हम लोग trigonometric फंक्शन का एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन नंबर 3 का फर्स्ट वाला सम करने वाले हैं। इसके बेसिक्स वीडियो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, तो चैनल पे देख लेना या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, और फिर उसके बाद ये वाला पार्ट देखना, ठीक है। तो अभी सबसे पहले हमें ये प्रूफ करना है, ठीक है। ये प्रूफ करना बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले मैं इसको एक्स अज्यूम कर लेता हूँ और इसको वाई अज्यूम कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये वाला पार्ट मेरा एक्स हो गया और ये वाला पार्ट मेरा वाई हो गया। तो यहाँ पे sine inverse of root three by two को मैंने वाई अज्यूम कर लिया, ठीक है। तो क्या मैं साइन को यहाँ पे शिफ्ट कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ। तो मेरा साइन एक्स कितना हो जाएगा? साइन एक्स हो जाएगा minus one by root two, ठीक है। अब आपको पता होगा माइनस, पहली बात तो वन बाई रूट टू कब आता है? One by root two sine में साइन पाई बाय फोर पे आता है, फोर्टी फाइव डिग्री पे हम बोलते हैं ना। तो अब क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ इसको? आपने एक फॉर्मूला देखा रहेगा, sine of minus theta is equal to minus sine theta होता है, ठीक है। ये चीज आप याद रखना। तो सेम चीज माइनस थीटा को क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ? साइन एक्स हमारा सेम एज इट इज रहेगा, बट इसके बदले क्या मैं ये लिख सकता हूँ? तो ये हो जाएगा sine of minus pi by four, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे x क्या मिलेगा? x की वैल्यू मेरे को मिलेगी माइनस पाई बाय फोर, ठीक है। तो अब आपको ब्लाइंडली ये नहीं बोलना है कि ये हमारा x हो जाएगा, क्योंकि इनवर्स के लिए मैंने आपको बताया कभी भी साइन रहेगा तो ये जो भी x है आपका वो क्या होना चाहिए, pi by two, so, minus pi by two और पाई बाय टू के बीच में होना चाहिए, जो कि है ये, ठीक है। तो अब हम बोल सकते हैं कि ये हमारा x होगा, ठीक है। ये pi by four, pi by four मतलब क्या, इसकी वैल्यू पाई बाय फोर होगी, ठीक है, क्योंकि x हमारा ये है ना। अब सेम चीज आप इसको y लोगे तो साइन को वहां पे शिफ्ट करोगे तो आपका साइन y क्या आ जाएगा, साइन y आपका रूट थ्री बाई टू आ जाएगा। अब हमें पता है कि sine root three by two कब होता है, हमारा सिक्सटी डिग्री पे होता है, और सिक्सटी डिग्री पाई बाय थ्री होता है, मतलब मेरा y क्या आ गया, पाई बाय थ्री, ठीक है। एज सेम जहाँ पे जो किया था वही सेम चीज करना है कि वो पाई बाय टू के बीच में होना चाहिए। तो y की वैल्यू मैं बताऊंगा कि क्या माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में होना चाहिए, ठीक है, जो कि हो रहा है, मतलब इन शॉर्ट y की वैल्यू ये हो गई, ठीक है। अब मुझे क्या प्रूफ करना है, ये वाला पार्ट प्रूफ करना है। तो ये वाले पार्ट प्रूफ करने के लिए मैं लेफ्ट हैंड साइड ले लेता हूँ। तो मेरा लेफ्ट हैंड साइड क्या आ जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड कुछ तो ऐसा आ जाएगा कि वो है साइन इनवर्स ऑफ, मैं same as it is question लिख रहा हूँ जो हमारा क्वेश्चन है, साइन इनवर्स ऑफ यहाँ पे रूट थ्री बाय टू आ जाएगा, ठीक है। अभी अभी हमने इसकी वैल्यू फाइंड की ना, इसकी वैल्यू एक्स है ना जो कि हमने बोला था, और जो कि माइनस पाई बाय फोर हो जाएगी। तो यहाँ पे ये हो जाएगा minus pi by four, three को हम थ्री रखेंगे और इसकी भी वैल्यू अभी अभी हमने फाइंड की, क्या हो जाएगा पाई बाय थ्री। तो यहाँ पे ये हो जाएगा पाई बाय थ्री, ठीक है। थ्री थ्री कट हो जाएगा, तो यहाँ पे जो बचेगा वो बचेगा minus pi by four minus pi आ जाएगा। तो फिर यहाँ पे ये कितना हो जाएगा, फोर यहाँ पे आ गया, तो ये हमारा पार्ट हो जाएगा minus five pi by four, ठीक है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम Jatin sharma है। IIT JAM MATHEMATICS में मेरा ऑल इंडिया रैंक 406 था। मैं ऑनलाइन पर्सनल लेक्चर या तो डाउट सॉल्विंग रहता है, कोई भी क्लास रहेगा, कोई भी टॉपिक रहेगा Mathematics का, डिग्री का भी रहेगा तो भी चलेगा। आप मुझे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस भी मिल दिया है। आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और ये वीडियो में अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे फेसबुक या Instagram पे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।